Hello everyone, welcome to Dvij Defence Academy. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे UPSC CAPF assistant commandant 2024 का जो Notification आउट हुआ है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ अप्रैल को, 24 अप्रैल को इसका Notification आउट हुआ है। आप 20 डेज़ के लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ऑनलाइन फॉर्म जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट कमांडेंट क्या होता है, क्या इसका syllabus रहता है, क्या Exam date है, तो Exam date यहीं बता देता हूँ। फोर्थ ऑफ अगस्त, 4 अगस्त 2024 को इसका एग्ज़ाम होगा। दो एग्ज़ाम होते हैं इसके, या फिर कहूँगा कि दो पेपर होते हैं, एक एग्ज़ाम होता है, वन डे एग्ज़ाम होता है। क्या educational qualification है, क्या physical criteria है, सारी चीज़ें मैं आपकी क्लियर कर दूंगा इस वीडियो में। Age Limit क्या रहती है, क्या रिलैक्सेशन मिलता है, हर एक डाउट को मैं आपका इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। ये मेरे बारे में है, मेरा नाम है अनिल चौधरी और ये सभी एग्जाम्स जो हैं मैंने क्वालिफाई किए हैं। हमारा Android App है, आप उसे डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, उसे आप ज्वाइन कर लीजिए। CAPF से रिलेटेड जो भी आपकी अपडेट होगी यहाँ पे आपको प्रोवाइड कर दी जाती है। Online application twenty fourth of April से लेके फोर्टीन्थ ऑफ मई तक आप अप्लाई कर पाएंगे और ये शाम के छः बजे तक ही अप्लाई कर पाएंगे आप, उससे लेट नहीं हो पाएगा। एक इंस्ट्रक्शन दिया है यूपीएससी ने, आप उसे ध्यान से देख लीजिए। आप तब फॉर्म अप्लाई करेंगे तो आपका फोटोग्राफ जो है यूपीएससी कह रही है दस दिन से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए। आप न्यू फोटोग्राफ कराएंगे उसके बाद ही अप्लाई करेंगे। और कैंडिडेट का नेम और फोटोग्राफ की डेट क्लियरली मेंशन होनी चाहिए फोटोग्राफ पर, ये भी उन्होंने कहा है। तो आपका फोटोग्राफ है इस तरीके से, तो आप अपना नाम और डेट ऑफ फोटो जो है मेंशन करेंगे तभी अपलोड करेंगे फोटोग्राफ को। चार अगस्त को एग्ज़ाम होगा। असिस्टेंट कमांडेंट ग्रुप ए की पोस्ट होती है सेंट्रली आर्म्ड पुलिस फोर्सेस में, ठीक, सेंट्रल आर्म्ड पुलिस फोर्सेस में रहती है। पाँच पाँच के लिए एग्ज़ाम होता है किसका, ये CAPF का। देखिए यहाँ Notification में गलत दिया हुआ है, ये पाँच है। पांच फोर्सेस कौन कौन सी हैं, बीएसएफ है, सीआरपीएफ है, सीआईएसएफ है, आईटीबीपी है और एसएसबी है। BSF border security force, CRPF central reserve police force, CISF central industrial security force, ITBP Indo Tibetan border police force और सशस्त्र सीमा बल जो कि सिक्किम वगैरह का बॉर्डर जो है वो सब देखती है इस तरीके से। चलिए अब इसकी वैकेंसीज भी देख लेते हैं।
इसकी वैकेंसी जो है जितनी इस टाइम नोटिफाई की गई है यूजुअली उतनी होती नहीं है। 506 बहुत ही ज़्यादा वैकेंसी है, बहुत ही अच्छा चांस है हर किसी के पास इस बार सिलेक्शन लेने का। पांचों ही फोर्सेस में अच्छी खासी वैकेंसी जो है वो रिपोर्ट की गई है। नेशनलिटी की बात करें तो इंडियन ओरिजिन मतलब सिटीजन ऑफ इंडिया ही होना चाहिए इसमें, इस एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट करने के लिए। लेकिन अगर नेपाल और भूटान से कोई पर्सन है तो उसके लिए अपॉइंटमेंट एनरोलमेंट हो सकता है, लेकिन वो क्या करेगा, उसके लिए अलग से रूल्स दिए हुए हैं। हर एक पोस्ट के लिए both male and female candidate apply कर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है जैसा CAPF में रहता है। हर एक फोर्सेस के लिए अप्लाई कर सकते हैं both male and female candidate. Age limit क्या रहेगी? Age Limit वैसे तो बोला जाए तो 20 से 25 साल रहती है। फर्स्ट ऑफ अगस्त 2024 को ये काउंट होती है। तो किस तरीके से है, अगर किसी का जन्म, अगर किसी का बर्थ, अगर किसी की डेट ऑफ बर्थ 1999 से पहले है और सेकंड अगस्त, सेकंड अगस्त 1999 से पहले है तो वो फॉर्म अप्लाई नहीं कर पाएगा। अगर किसी का जन्म फर्स्ट ऑफ अगस्त 2004 के बाद हुआ है, इसके बाद हुआ है, 5 में हुआ है, 6 में हुआ है, तो वो भी अप्लाई नहीं कर पाएगा। और 98 और 97 वाले कैंडिडेट जो हैं वो भी अप्लाई नहीं कर पाएंगे। ये एज का क्राइटेरिया है। लेकिन एज में कुछ रिलैक्सेशन भी मिलता है, जैसे एससी कम्युनिटी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन है और एसटी कम्युनिटी के लिए भी 5 साल का है। तो दोबारा से लिख देता हूँ, एससी और एसटी के लिए 5 साल का रिलैक्सेशन है एज में, और ओबीसी के लिए, ओबीसी के लिए 3 साल का है रिलैक्सेशन। इसके साथ ही सिविलियन सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट जो होते हैं, सिविलियन सेंट्रल गवर्नमेंट सर्वेंट कौन होंगे? जो सेंट्रल सिविल सर्विसेज रूल्स 1965 में गवर्न की जाती है, जिसकी सर्विस जो भी सिविलियन गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं, सिविल के एम्प्लॉय हैं, उनकी सर्विस अगर इस रूल के अंडर में आती है तो उनको भी 5 साल का रिलैक्सेशन मिलता है एज में। एस सी एस टी जितना रिलैक्सेशन मिलेगा एज में। मिनिमम educational qualification क्या है? किसी भी यूनिवर्सिटी से, सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त किसी भी यूनिवर्सिटी से बैचलर डिग्री होनी चाहिए, और बैचलर डिग्री बीए, बीएससी, बीटेक कुछ भी हो सकती है। एनसीसी का क्या इसमें रोल रहता है? एनसीसी का बी और सी सर्टिफिकेट है तो ये एक डिजायरेबल क्वालिफिकेशन मानी जाती है और इंटरव्यू में थोड़ा सा उनको एज मिल जाता है बाकी कैंडिडेट के मुकाबले, और कोई मार्क्स वगैरह नहीं होते हैं।
लास्ट डेट क्या है फॉर्म अप्लाई करने की, बता चुका हूँ, फोर्टीन्थ ऑफ मई शाम के छः बजे तक, ये रात के बारह बजे तक नहीं है। सिलेक्शन प्रोसीजर क्या रहता है? सिलेक्शन प्रोसीजर ये है, पहले एक रिटन एग्जामिनेशन होता है, फिर आपका फिजिकल होता है, मेडिकल होता है, उसके बाद आपका इंटरव्यू होता है, फिर फाइनल मेरिट आती है। ये है सिलेक्शन प्रोसेस। अब इसमें स्कीम क्या है, रिटन एग्जामिनेशन कैसे होगा, इंटरव्यू फिजिकल कैसे होगा, ये सब देखते हैं। रिटन एग्जामिनेशन जो है वो आपका चार अगस्त को होगा, फोर्थ ऑफ अगस्त 2024 को आपका एग्जाम होगा। दो पेपर होंगे इसमें, एक ही दिन में आपके दो पेपर लिए जाएंगे। पेपर वन जो कि होगा दो घंटे का, ध्यान से देखिए, पेपर वन जो ढाई सौ मार्क्स का है वो होगा दो घंटे का, और पेपर वन जो होता है ये मल्टीपल चॉइस होगा। इसमें 125 क्वेश्चंस आपसे पूछे जाएंगे, 125 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। हर एक क्वेश्चन जो दो मार्क्स का होता है। ऑब्जेक्टिव ये पेपर होता है। नेगेटिव मार्किंग इसमें होती है वन बाई थर्ड की। पेपर वन की बात कर रहा हूं मैं, पेपर वन होगा, वन बाई थर्ड की नेगेटिव मार्किंग होगी, टू फिफ्टी मार्क्स का होगा, वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस होंगे और दो घंटे का जो है टाइम दिया जाएगा, टू आवर्स का टाइम दिया जाएगा। क्या क्या पूछा जाएगा इस पेपर में वो भी हम देखेंगे। पेपर सेकंड की बात करते हैं। ये जनरल स्टडीज़, ऐसे, कॉम्प्रिहेंशन, ये सारी चीज़ें पूछी जाएंगी। ये पेपर 200 मार्क्स का होगा और इसमें टाइम जो है थ्री आवर्स का दिया जाएगा। तो इसमें ज़्यादा टाइम क्यों दिया जा रहा है? क्योंकि ये रिटन होगा, डिस्क्रिप्टिव होगा, इसमें आपको लिखना होगा। कैसे लिखना होगा? ऐसे, précis writing, comprehension, communication skill से रिलेटेड इंग्लिश आपसे पूछी जाएगी, वो सारी चीज़ें होंगी। क्या लेवल होगा ये पी वाई क्यू को देख के पता लगता है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर को भी मैं एनालाइज कराऊंगा, इसी चैनल पर आपके लिए सब सारी चीज़ें जो है प्रोवाइड की जाएंगी। ये एग्ज़ाम होगा तो किस तरीके से स्कीम होगी, इंग्लिश में या हिंदी में कैसे दे सकते हैं, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। पेपर सेकंड के लिए नोट है, क्या नोट है कि आपका जो ऐसे का फॉर्मेट है, ऐसे जो है पेपर सेकंड में डिस्क्रिप्टिव में, उसे आप हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही लिख सकते हैं। आई थिंक फॉर्म अप्लाई करते टाइम ही आपसे पूछ लिया जाता है कि आप हिंदी में लिखना चाहते हैं या फिर इंग्लिश में लिखना चाहते हैं। वही आपकी जो अटेंडेंस सीट आएगी जब आप एग्जाम हॉल में होंगे, वहाँ भी आपको मार्क करना होगा कि आप हिंदी में लिखना चाहते हैं या इंग्लिश में लिखना चाहते हैं। जो अटेंडेंस सीट में मार्क किया है उसी लैंग्वेज में आपको ऐसे अपना लिखना है। किसी दूसरी लैंग्वेज में आपने अगर अपना ऐसे लिख दिया है, जैसे आपने मार्क तो कर दिया हिंदी और लिख दिया इंग्लिश में, तो आपको कोई भी मार्क्स नहीं दिया जाएगा। सेम लैंग्वेज आपको ऐसे लिखना है जो आपने चॉइस किया है।
मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो हैं दोनों ही पेपर के लिए सेट किए जाते हैं। और एक बहुत इम्पोर्टेंट आप बात जो है मैं आपको बताना चाहता हूँ, लोगों को लगता है कि पेपर सेकंड की तैयारी हमें बहुत अच्छे से करनी चाहिए, ज़्यादा फोकस देना चाहिए, लेकिन आप याद रखिए अगर आप पेपर वन को क्वालिफाई नहीं करते हैं तो आपका पेपर सेकंड जो है वो चेक भी नहीं किया जाएगा। पहले पेपर वन चेक होता है, अगर आपके पेपर वन में मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स आपने इंश्योर कर लिए हैं, सिक्योर कर लिए हैं, तब आपका पेपर सेकंड जो है वो चेक किया जाएगा। ठीक है, पेपर सेकंड में जो ये सारी चीज़ें हैं तो इनमें से मैं बता देता हूँ, ऐसे का जो कंपोनेंट रहेगा केवल इसी को आप हिंदी और इंग्लिश दो लैंग्वेज में लिख सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें प्रीसी राइटिंग, कॉम्प्रिहेंशन, इंग्लिश लैंग्वेज की सारी चीज़ें जो है आपको ओनली इन इंग्लिश ही लिखनी होंगी, ऐसे को छोड़ के बाकी सारी चीज़ें। physical standard क्या है, फिजिकल एफिशिएंसी और मेडिकल टेस्ट में क्या चीज़ें आएंगी आपसे। सबसे पहले होगा आपका physical standard टेस्ट। आप फिजिकल आपका स्टैंडर्ड है यानी फिर एफिशिएंसी का होगा। फिजिकल स्टैंडर्ड में आपको बताऊंगा, लेकिन एफिशिएंसी एक बार बता देता हूँ। फिजिकल टेस्ट कैसे होगा, मेल के लिए और फीमेल के लिए दोनों के लिए मैंने लिखा हुआ है। हंड्रेड मीटर की रेस होगी मेल के लिए, जो कि सिक्सटीन सोलह सेकंड में मेल को कवर करनी है और फीमेल कैंडिडेट को अठारह सेकंड में कवर करनी है। आठ सौ मीटर की, एट हंड्रेड मीटर की जो रेस है, रनिंग है, वो three minute forty five second जो है वो मेल के लिए है और फोर मिनट फोर्टी फाइव सेकेंड जो है वो फीमेल के लिए है। लॉन्ग जंप थ्री पॉइंट फाइव मीटर, तीन चांस मिलेंगे लॉन्ग जंप के लिए। तीन चांस हैं मेल को और फीमेल को, दोनों को ही बराबर चांस है। लॉन्ग जंप मेल के लिए 3.5 मीटर है, फीमेल के लिए 3 मीटर है। शॉर्ट पुट 4.5 मीटर है और इस, इसके लिए भी थ्री चांस मिलेंगे, मेल के लिए है। फीमेल के लिए शॉर्ट पुट है ही नहीं, नॉट एप्लीकेबल। इंटरव्यू और पर्सनैलिटी टेस्ट के बारे में जानते हैं। रिटन हो गया, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट हो गया आपका। अब बारी आई इंटरव्यू की। अब इंटरव्यू में आप बैठेंगे। इंटरव्यू जो है या फिर पर्सनैलिटी टेस्ट 150 मार्क्स का होगा। तो टोटल मार्क्स मैं आपको एक बार बता देता हूँ। आपने 250 का पेपर वन किया, 200 का पेपर टू किया और 150 का इंटरव्यू किया, ठीक है। तो ये 400 और 200 600 टोटल मार्क्स जो है 600 मार्क्स का आपका सिलेक्शन प्रोसीजर होगा। फिजिकल का कोई भी मार्क्स जो अलॉट नहीं किया जाता है, वो क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। 600 मार्क्स के ऊपर आपकी मेरिट बनती है, इसे आप ध्यान में रखिए।
इंटरव्यू से पहले एक डेफ जो है उसका फॉर्म यूपीएससी रिलीज़ करती है, वो भरना होता है, वो सब आप जानेंगे तभी, तब सिलेक्शन होगा, उसके बाद देखेंगे। उसके बाद इंटरव्यू आपका हो गया, आप रिकमेंड हो गए हैं, फाइनल सिलेक्शन के लिए फिर मेरिट प्रिपेयर की जाती है। रिकमेंडेशन के बाद भी एक मेरिट आएगी, उस मेरिट को आप क्रॉस करेंगे तब आपका सिलेक्शन होता है फाइनल। नेगेटिव मार्किंग मैं आपको बता चुका हूँ, पेपर वन में होती है केवल और केवल ऑब्जेक्टिव जो एग्ज़ाम होगा उसी में नेगेटिव मार्किंग होती है। पेपर टू में कोई भी नेगेटिव मार्किंग हो नहीं सकती है, तो होती नहीं है। physical standard मैन और वीमेन के लिए क्या है, हाइट जो है मेल के लिए 165 सेंटीमीटर और वीमेन या फिर फीमेल के लिए 157 सेंटीमीटर। चेस्ट मेल की 81 सेंटीमीटर होनी चाहिए, एक्सपेंशन के बाद जो है 86 सेंटीमीटर होनी चाहिए। और वीमेन के लिए चेस्ट एप्लीकेबल नहीं है, नॉट एप्लीकेबल. वेट जो है, वेट का तो इंडेक्स होता है, ये यहाँ पर इंडिकेटिव है, इसको ध्यान नहीं देना है। इंडेक्स से जाके वेट का जो है हम पता करते हैं। तो ये सभी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं Notification में। बाकी चीज़ें डिटेल में मैं syllabus को, Book list को किस तरीके से प्रिपेयर कर सकते हैं, तीन महीने में सेल्फ स्टडी करके किस तरीके से एग्ज़ाम को क्वालिफाई किया जा सकता है, क्योंकि मैंने यूपीएससी का एग्ज़ाम खुद छः बार निकाला है, यूपीएससी सीडीएस का, तब से ही मैं टीचिंग में हूँ और ख़ुद सेलेक्टेड हूँ। तो इस वीडियो में तो इतना ही, बाकी चीज़ें नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। क्या चाहते हैं, आपके क्या डाउट्स हैं जो मैं स्ट्रेटजी की वीडियो में कवर करूँ, आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।